राजधानी रायपूर के भंकूरी इलाके में एक 40-50 लोगों का जो है जुन्ड जो है एक वाड में घुसता है एक मुहले में घुसता है और अचानक तोड़फोड करने लग जाता है इस पूरे विवाद में और इस विवाद के खिलाप में जो तमाम लोग हैं मुहनपूरी मचाया और एक अपने दुस्मन को ढूंडने के लिए वहां पर निकले हुए थे उसे मार काट करने के लिए और करीब करीब 40-50 लोग थे जिसमें से दो लोग जो है मुख्या इंद्रजीत और पंका जीने पुलिस ने गिरफतार तो किया ही है साथ में कुल 19 लोगों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है अब यहां पर जो मौझूद लोग है भनपूरी इलाके के उनसे हम बात करेंगे कि आखिर क्या मसला है कौन थे ये 40-50 लोग किसे मारने घुसे थे क्या कुछ वहां पर आप लोग देखें कल भनपूरी के इतिहास में पहली बार इसे घटना घटी सावे 25 से 30 गाड़ी में करी 35 से 40 जन गुंटा बद मास मना आ के आम नागरिक मन जेकर कोई गलती भी नहीं है और कुछ कारण पता भी नहीं कि का करण से मन मार फीट करतें इस पीट से खुसी सावे और रस्ता में ज जहाँ भड़तना करे अपर अधिमन है तो उसके ज आप लोग आप लुग वहां पर देखें होंगे कौन लोग है बहन के रहने वाले कहा कि लोग हैं बारी उतना ही अच्छा इनको यह जो यूज के साथ खिलवार बरदास नहीं किया जाएगा हम महिलाओं के साथ हुआ है सबसे बड़ी घटना है कि महिलाओं के साथ किया है इतना बड़ा हो गया है आके हमारे घर के बहु बेटियों के साथ के चालीस पचास लोगों का गुठ है वो यहां पर अचानक पहुचा और वाड क्रमांग चार में वहां पर गए और वहां पर जा के आम जन हैं उनसे बत्सलूकी करने लगे महिलाओं से मारपीट करने लगे सडक पर चलते हुए गाडियों पर डंडे और लाठी बरसा है तो इस तरह की एक बड़ी घटना राजधानी रायपूर के भनपूरी इलाके में देखने को मिला और कल यह घटना हुआ था उसके बाद कल रात में भी बहुत सारे जो यहां पर भनपूरी के रहवासी हैं वो यहां पर ठाने का घिराओ करने पहुचे थे हालगी पुलिस 19 लो शुरू है लगभग 9 दिन हुए है और 9 दिनों में आप देखे ही होंगी कि राजधानी रायपूर में किस तरह की घटना जो है वो सामने आ रही है कहीं बलवा हो रहा है तो कहीं चाकू बाजी हो रहा है तो निश्चित तोर पर पुलिस प्रसासन पर भी यह सवाल उठ रह जो है या प्राधी बदमाज जो है बनपूरी इलाके में घुसे और वहाँ पर इतनी हिम्मत के साथ काम जनों से बदसलूगी की तो इस तरह की बड़ी घटना है और एक बार में ठाने के बाहर की आपकी तस्वीर दिखा रहा हूं जो करीब 100-500 लोग यहां पर इकठा जुलूस निकाल कर उनके पर वैधानी करवाही की जाएगी और यह तस्वीर आप देख पा रहे हैं कि वास्तों में एक घटना जो है यहां पर घटित हुआ है यह बनपूरी इलाका है और खंतराई धाना च्छेत्र के अंतर गताता है फिलाल इस मामले पर जो है हम च्छाम को थाना खंतराई के बनपूरी एरिया में कुछ असमाजिक तत्तों के जारा आमजन के गाडियों में तोड़ पूड़ किया गया था जिस पे थाना खंतरे में अफराद दर्ज किया गया है और उसमें पुलिस के दौरा त्वरित कारवाही करते हुए 19 आरूपियो और उनके उपर विद्वयत कारवाही की जारी है क्या वजय क्या बताता है क्यों आचानक से तर्टों हो कि क्या गूर्पधित यह कि परसों रात में दो लोगों में लड़ाई हुई थी जिसमें से तोड़ पोड़ करने वाला आरूपी पंकज कुस्वाहा भी शामिल था इ इसे कारण वो गुरुप लेगे अपना यहां पे आया था अभी आरूपियों से भी पूस्तास की जा रही है और जो भी घटना हमारे उसमें आ रहे है नौलेज में आ रहे है उसमें हम लोग और कारवाही करते जा रहे हैं इसकी मेरे को जानकारी नहीं है और हमारे द्वारा अभी इनके विरुद विदिवर्द कारवाही की जा रही है कि बाहर ले आके भनपरी मार पीट करा थे वह अच्छे हैं बता इंसान आए अपन मंत बताओ कोई इंसान बाहरी आज में आके मार पीट करीं कि बोल बात नहीं है भिया सुनना हमा च्छतिगाड में लातान च्छतिगाड खातन भिया पुलिस लाता इसे प्रेटरिंग माला मोर एरियम देखे नहीं हैं बनपुरी में कभी इस प्रकार की घटना है नहीं हुई है जो गटना हुई है उसकी पूरी बनपुरी वासी, बनपुरी के नागरिक, आसपास के जन मानस कड़े सब्दों में निंदा करती है और आज मैं प्रसासन से मांग करता हूँ कि इस प्रकार की घटना की पुर्णवित्ती भनपुरी ही नहीं, पूरे 36 गड़ में कहीं नहीं होना चीए इसके साथ ही साथ पुलिस प्रसासन को अपने सरकिल अपनी बीट में घस्त करना चीए अगर पुलिस की विवस्ताय कम है तो साथन से इस्टाप की मांग करना चीए अभी तक तो गस्त करते देखे नहीं है इतने साल सरार है बन पूरी में अभी तक गस्त करते नहीं पुलिस रात में गस्त करते मतलब गरीबे मला चमकाय बर बर गस्त करते अगर सत्ता बदले है विवस्था वही है यह जो अभिये मनहा सत्ता बदले के बाद छोटे-छोटे रोजगार वाला मला ठेला गुम्ती मला हटा के काम करे है वही अगर नसा जो अवैस सराब भीका थे और सुखा नसा जो मेडिकल मन में मिला थे उला कुन बंद कर आही राम गरीब आदमी मनला मतलब कहीं भी कागरों से दुस्मनी होकर पूरा महलक महलल मारपीट कर रहा थे पूरा गाडी मन से तोड़ पोड़ कर रहा थे और सरम के बाद यह अभी तक जन परतिनी मन के दर्सन नहीं है इतना बड़े घटना हो है यह राइपूर ग्रामिड विधा सब्सक्राण बचाए यह सिती निर्मित होए है हमारे साथ पीडित पक्ष मौझूद है जिनके साथ यह विवाद हुआ था और विवाद कैसे हुआ क्या हुआ पूरी घटना की आप जानकरी देंगे क्या कुछ पूरा मामला हुआ था यह परसो रात की घटना अलबग नौ में रोड वनपूरी कोडियार होटल के आसपास खड़े थे हम लोग मैं मेरा दोस्ट पिंटू सिंग और भाई विनोध हमारा और यह सुनिल साहनी पंकज कुस्वाह यह तीनों बनपूरी स्थित मेट्रों बार से पी खा के निकले इन लोग तीन लोग तीसरे का नाम में बोल रहा हुँ उसको सब बुलेट बगर सब बोलते हैं इन निकले हैं और गाली के लोज़ करते हुए निकले और बाहर में खड़े हु सब्सक्राइब तो थोड़ी से हाथा पई किछी निर्मिन्त हो गई पिर उन्होंने कुछ वो अपसी उपता नहीं कुछ समझी नहीं है मैं उनसे कभी मिला नहीं हूं कभी ना कभी उनको देखा हूं फिर बात होई थी थी कि एक उसी में से एक वने में उपर बेर की भोत ल फोड़ दी हाँ चोट भी लेगी वियर की बोतल फोड़ दी तो मैं थोड़ासा आवाक रहा गया और मेरे सर से फुन वगरा निकलना चालू होगे लगवाद मेरे को तीन टांका लगा हुआ है फिर मैंने सब मेरे दोस्यारों मेरे को ततकाल फिर बोले कि जो रिपोर्ट अधाने में वापिस आने के बाद उनके पक से भी एक उर्कुरा का पारसाद है रितेश स्विंग करके वाकि बीच बचाओ और सम्झाओता होगा रखिया तो हम लोगे क्योंकि परिचित थे तो उस रात को हमने सम्झाओता कर लिया लिखित में देके यहां पर अब हमको य दूसरे दिन उन लोग इस माफी मांगने के बाद भी उन लोग दूसरी रंजिस को लेते हुए 20-25-30-40 लोग कम से कम लाटी होकी स्टीक से सब लेस होके बनकुरी में पुरा उत्पात में चाते हुए मेरे घर तक पहुंचे इन लोग और रास्ते में जो मिला चाहे बुज सब डर गए और उन्हें फोल मेरे को इतला कि आप जहां भी हो वहीं रहो क्योंकि कुछ बदमास लोग गुंड रहे हैं आपको करके तो यह थे विपिन जो जिनके साथ घटना पहले घटी सरविवार को और उसके बाद फिर कल इनके घर में जो है यह जो गुंडे बदमास ह जाड़ी आया उन तमाम जगों पर वह उत्पाद मचाते रहें इस घटना के पिछे किस तरह की पूरी जानकारी है क्या कुछ पहले घटना हुआ था उसके बाद कल यह जो बड़ा घटना हुआ है पूरी जानकारी हम यहां के रहवासी से जानेंगे कि यहां पर यह जो आवागमन था साड़े आठ बजे नौ बजे की घटना है वहां पर उन्होंने गाली गलोश के रोका तो इन्होंने उठा के बियर का बॉटल उनके सर में फोड़ दिया लगब हमारे दो भाई किसी के एक दोनों के सर में चोट लगा उसके बाद थाना में आके आवेधन दि लोग है आपसी सहमती के बाद उन लोग वापस चले गए रात को फिर सबेरे जैसा हुआ इन लोग 35-40 गाड़ी में दो तीन सवारी लेके वापस फिर भनपूरी आ है लाठी डंडा और बहुत सारे समान पूरे असमाजिक्त तो पूर में भी इनके खिलाब बहुत सारे माम आप इसलिए चाहा रहा हूँ कि करीब इसमें डेट लिखा होगा मेरा इसमें लोगों के खिलाब करीब छट पूजा के दिन का घटना है सुबह 4 बजे का में नाम किया है जैपी सिंग जैन प्रताफ सिंग लोग जैपी सिंग कहते हैं आपके सांद भी कुछ विवाद वहां पर पूलिस वालों ने पकड़ा लेकिन भीड़े ने छोड़ा दिया उसके बाद हम आके यहां पर फाइयार की यह हैं जिसका फाइयार दर्ज है जिसमें दफा लगा हुआ है उस समय उस समय इनके उपर दो सव चार तीन सव तेईस पांसो च्छे और बटे चौतिस उपर दफा न लगे या इनकी गिरफ्तारी नहीं हो आते हैं थाने बैठके दबाव बनवा करके जो है इनको जो है उपर से फोन कराते हैं कहीं से और इनको जो है गिरफ्तारी या तो नहीं होने देते हैं या दफा नहीं लगने देते हैं तो कुछ दफा कमजोर करवा करव दारीत करेंगे जहां पर नसा खोरी होता है नसा खोरी बहुत ज्यादा बड़ा हुआ है लगभग कई वर्षों से आदत बना हुआ है उसको इन लोग नहीं कर पा रहे हैं अब सासन से अब पुलिस साहब से हम आवेडन किये हैं अब इन्होंने आश्वासन दिया है गिरिपत स्ट्रोलिंग होना चाहिए जहां पर अधिक मात्रा में नशे करने वाले लोग बैठते हैं समाजिक तत्तों का जमावड़ा जहां लगा होता है और भनपुरी बिरगाओं शेत्र में जो है अवैद रूप से जो सराब की विक्वी है उस पर भी बंद होने की मांग जो है ल इंजाम दे रहे हैं और भनपुरी इलाके में हुए कल बलवे को लेकर जो है सभी आरोपियों को पुलिस ने रफ्तार कर लिया है और आज यहां पर उनकी रैली जो है निकाले जा रही है छै धाना प्रभारियों की मौजूदगी में यह रैली निकाली जा रही है और कुल 19 जो है हमारी बाप है और देख सकते हैं यह वह अपरादी है जिन्होंने इस बलवे की घटना को अंजाम दिया था और पुरे इलाके में जो है महौल खराब किया था कर दो है कर दो है आगे और भी अपडेट के लिए देखते रहें न्यूस प्लस 21 आपके हक की बात